आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन में डायलर ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको शो होता है set phone as default, phone can only make and receive calls if it's your default phone app. तो इसे ठीक कैसे करें? तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए, नीचे आकर यहाँ पे ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर मैनेज ऐप्स आएगा, तो मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए। और ये मैनेज ऐप्स ओपन करने के बाद अब राइट साइड में ऊपर तीन डॉट आएगा, तो यहाँ पे इन तीन डॉट पे क्लिक करिए। उसके बाद आएगा शो ऑल ऐप्स, नीचे आएगा डिफ़ॉल्ट ऐप्स, तो डिफ़ॉल्ट ऐप्स पे क्लिक करिए। और यहाँ पर अगर आपको ये नहीं मिलेगा तो जब आप सेटिंग्स ओपन कर रहे हैं तो फिर ऊपर आएगा सर्च सेटिंग्स, इस पे क्लिक करिए। यहाँ पे टाइप करना है डिफ़ॉल्ट ऐप्स, उसके बाद आप सर्च करके डिफ़ॉल्ट ऐप्स ऑप्शन पे आ सकते हैं। तो डिफ़ॉल्ट ऐप्स ऑप्शन पे आने के बाद अब यहाँ पे आएगा लॉन्चर, लॉन्चर के नीचे आएगा डायल या फिर डायलर, इस पे क्लिक करिए। इस पे क्लिक करने के बाद आपका ट्रू कॉलर सेलेक्ट होता है या फिर हो सकता है कोई और थर्ड पार्टी ऐप सेलेक्ट होगा। तो ये जो ऊपर आएगा फ़ोन सिस्टम लिखा है यहाँ पे, इस पे क्लिक करिए। तो फ़ोन ऐप यानी कि जिस पे सिस्टम लिखा है इसे सेलेक्ट करिए। उसके बाद अब देख सकते हैं डायलर ओपन हो रहा है। और इसे ठीक करने का दूसरा तरीका है, जब आप डायलर ओपन कर रहे हैं तो नीचे आएगा Set As Default, इस पे क्लिक करिए। फ़ोन ऐप आएगा, इसे सेलेक्ट करिए, नीचे Set As Default पे क्लिक करिए और इस तरीके से भी अपनी प्रॉब्लम ठीक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।